सबी को नमस्कार गाइस मैं माफी चाहता हूँ आप सबी से कि लगभग तीन महीने तक मैं कोई वीडियो नहीं बना पाया और आपके टच में नहीं रह पाया बहुत सारे मेरे भाईयों के क्वेरी थी कुछ उनकी प्रोब्लम्स थी जिनका मैं सॉलूशन भी उनको आई होप के नहीं दे पाया तो गाइस इसके लिए मैं माफी चाहता हूँ और श्योर करता हूँ कि आग ऐसे वीडियो आपको टाइमली मिलती रहेंगी तो गाइस आज हम अन्बोक्सिंग करने वाले हैं अपने सीट कवर्स की एक्चुली यह सीट कवर कोई नॉर्मल सीट कवर नहीं है प्राइस इनका बेसिक है बिल्कुल नॉर्मल प्राइस है लेकिन सीट कवर्स है आपने यह देखिए कौन से वाले है गाइस सीट कवर्स है आपने नापा लेदर जो टाटा या फिर हैरिएर बल एक में आते है यह वो आले है जो डार्क एडिशन के अंदर आते है यह दीखिए दोर्टीर सीट कवर है और कॉालिटी गाइस ना पाल एधर कॉालिटी है और काइस क्वालिटी अगर बेसिकलि आप इसको टच करेंगे तो बहुती fine quality है ये seat core हमने करोल बाग से खरीदे नहीं है दोस्तों ये seat core हमने करोल बाग में बनवाए है own order बनवाए है थोड़ी सी mistake इसमें होई थी हमसे कि उन्होंने पूछा था कि bucket seat core लेने है या semi bucket लेने है तो उस time पे हमारा कोई मन नहीं था जब order दिया कि हमें bucket में करने है तो इस बज़े से हमने semi bucket किये है तो कुछ percentage का fitting का issue रहता है नीचे से otherwise एक गाड़ी में हम इसको fit कर चुके है दूसरी गाड़ी में अभी इसको fit करके दिखाएंगे आपको कि कैसे fit होएंगे और fit and finish इनकी कैसे आनी वाली है तो guys किस्से बनवाए हैं ये अखिलेश भाईया थे करोल बाग में जिनका seat cover manufacturing का काम है और guys वहाँ पे आपको नापाल एक दर अगर लेने जाते हैं किसी भी ऐसे स्रीज की शोप में तो वो आपको price quote करते हैं छे से साड़े आठ हजार के आसपास और guys ये price आप gas भी नहीं कर पाओगे ये इतने low price में हमने अपने बनवाए हैं वो भी original नापा लेदर guys इसका price शिरफ और शिरफ 3400 3400 रुपे एक गाड़ी के seat core का हमें पड़ा है तो guys सोच लीजिए कि आप accessories लगवाते हैं तो आपको छे से साड़े आठ हजार के आसपास seat cover मिलते हैं डिजाइन के उपर basically उसका रहता है और दूसरा 500 से 600 रुपे या 800 रुपे seat cover लगाने वाला ले देता है आप यहां से seat cover बनवाके 800 रुपे दे के किसी बनदे से professional बनदे से अगर seat cover लगवाते हैं तो यह आपके budget में बहुत अच्छे से fit बैठता है quality अच्छी है air ventilation इन में रहेगी देखेए इसमें छोटे-छोटे hole है और ऐसा नहीं है कि SSE वाले कहते हैं यह फट जाएगा यह seat cover इतने नाजुक नहीं है कि यह easily फट जाएगे आप फाड़ोगे तो भी बड़ी मेहनत से फटेंगे आप चाहे इसको खीज के देख लेना यह नहीं फटने वाले wrinkles थोड़े बहुत रह सकते हैं हम यह नहीं कहते कि इसमें बिल्कुल fit and finish ऐसी आएगी क्योंकि हमने order कुछ दिया था बाद में इसको modify कर वागे थोड़ा सा अलग कर लिया था यह देख लीजिए front का यह rear seat के लिए है ठीक है थोड़ी सी mistake इसमें हुई है हमने dotted वाला ज्यादा लिया है यह उन्होंने बताया था वहिया ने कि यह fabric जो है यह ज़्यादा coat करता है इसका rate normal कपड़े से महंगा है dotted वालेगा लेकिन फिर भी उन्होंने हमने यह करके दिया बना के दिया और एक और खास बात seat के पिछे जैसा कि आप देख पाएंगे जिप भी लगाके उन्होंने दिया ताकि यह हमारे लटके लटके ना रहें कई बार pocket हम देखते हैं तो लटक जाती है इसके अंदर थोड़ा सा हलका कपड़ा लगाया हुआ है यह देखिए लेकिन फिर भी overall quality की अगर बात करें तो seat core की quality काफी अच्छी है काफी genuine है तो बारी आती है इसके price की स्वरी मैं price बताई चुका हूँ यह Achilles भाईया है उनका address और उनका phone number मैं आपको description link में दे दूँआ और इसकी installation की बात करें तो next वीडियो में आप इसकी installation देख पाएंगे किस तरह से install करने है आप खुद अपने घर पे install कर पाएंगे कोई बड़ी rocket science वाली बात नहीं है कि आप इसको install नहीं कर सकते बहुत easily कर पाएंगे गाईस चैनल को like, share और subscribe करते रहिए अपने चैनल को भी बहुत ज़्यादा जरूरत है healthy तो गाईस इस वीडियो में बस इतना ही I hope कि आप खुद से ये install कर पाएंगे वीडियो देखने के बाद और ज़्यादा पैसे बरबाद ना करते हुए आप खुद से order दीजिए सिलवाईए और अपने घर पे fit कर लीजिए आराम से कर पाएंगे और हाँ ज़्यादा एसेसरी वाले बंदों के चक्रों में ना पड़े अगर seat cover आप सिलवाते हैं तो बाहर किसी professional से आप लगवा सकते हैं ठीक है guys तो मैं समझता हूँ इसमें आपका काफी पैसा बचने वाला है और आपका time भी बचने वाला है तो चैनल को like, share, subscribe करते रहिए और motivation देते रहिए Thank you guys